आज की रेसिपी मैगी लवर्स के लिए। वैसे मैगी बच्चों से लेकर बड़े सभी को पसंद आती है, चाहे ब्रेकफास्ट हो, चाहे इवनिंग स्नैक्स, चाहे मिडनाइट स्नैक्स या फिर टिफ़िन बॉक्स, जब भी दे दो मैगी लवर्स के लिए मैगी हर टाइम फेवरेट ही होती है। लेकिन एक दिक्कत सभी को आती है, मैगी ठंडा होने के बाद चिपचिपा हो जाता है और मैगी में वही सेम फ्लेवर खा के अगर बोर हो गए हो तो चलिए आज बनाते हैं मैगी मसाला, जिसको हम ऐसे बनाएंगे कि ये बिल्कुल चिपचिपा नहीं बनेगा, ठंडा होने के बाद भी चिपचिपा नहीं बनेगा, यानी कि आप इसे टिफ़िन बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करें।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल sony's kitchen.
Maggi masala बनाने के लिए मैं दो पैकेट मैगी के ले रही हूँ, जो बारह रुपये की पैकेट आती है, साइड में पैकेट भी है, आप देख सकते हैं। तो दो पैकेट मैगी लेंगे, इसे खोल कर रख दे पहले ही। और अब हम एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और फ्लेम को ऑन कर देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को रफली चॉप करके मैंने लिया है। अब हम प्याज को ट्रांसलूट होने तक पकाएंगे, यानी कि प्याज जब तक थोड़ी सी नरम पड़ जाएगी, हल्का सा इसका कलर चेंज होगा, तब तक ही हमें भूनना है। और यहाँ पर देख सकते हैं प्याज भून चुका है। तो अब मैं इसमें पाँच लहसुन के कलियों को बारीक काट करके ले रही हूँ। आप अगर लहसुन नहीं खाते या फिर लहसुन का फ्लेवर आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, इसके बिना भी बहुत ही टेस्टी बनती है ये। अब इसी के साथ तीन हरी मिर्च मैं बारीक काट कर ले रही हूँ। आप स्पाइसी कम खाते हैं या फिर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप कम तीखे वाला हरी मिर्च ले सकते हैं या फिर हरी मिर्च को हटा भी सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें एक एक करके सारे सब्जियों को डाल देंगे। मैं यहाँ पे एक चौथाई कप फ्रेश मटर ले रही हूँ। मार्केट में अच्छा फ्रेश मटर मिल रहा है आजकल, आप फ्रोज़न भी ले सकते हैं। एक चौथाई कप फ्रेंच बीन्स डाल देंगे। इसके अलावा मैं एक चौथाई कप कटे हुए गाजर डालूंगी इसमें। ज़रूरी नहीं कि मैंने जो सब्ज़ी ली है आप वही लेंगे, आप इसमें बॉइल्ड स्वीट कॉर्न्स डाल सकते हैं या फिर जो सब्ज़ी आपके घर में अवेलेबल है या फिर जो सब्ज़ी आपको पसंद है आप वो ले सकते हैं। अब देखिए हमने इसमें एक चौथाई कप गाजर कटे हुए, एक चौथाई कप फ्रेंच बीन्स कटी हुई और एक चौथाई कप मटर डाल दिया है। इन्हें हम तीन चार मिनट के लिए भून लेंगे। जब ये सब्ज़ी थोड़ी सी भून जाएगी, हल्की सी पक जाएगी, तब इसमें हम शिमला मिर्च डालेंगे, क्योंकि शिमला मिर्च को पकने में कम समय लगता है। तो मैंने यहाँ पे एक शिमला मिर्च का आधा ही काट कर लिया है। वैसे आप एक चौथाई कप कटे हुए शिमला मिर्च इसमें आप डाल सकते हैं। अब इसके अलावा हम इसमें एक टमाटर काट कर डाल देंगे। एक बड़ी साइज़ के टमाटर को काट कर डाल दें।
जब भी मैं Maggi बनाती हूँ, मैं प्रेफर करती हूँ कि अलग अलग तरीके की सब्ज़ी मैं इसमें अच्छी क्वांटिटी में ऐड करूँ, जिससे कि जो भी Maggi को खाएगा उसके लिए बहुत ही हेल्दी होगा। और स्पेशली हमारे लिए टास्क होता है बच्चों को सब्ज़ी खिलाना, तो वो टास्क भी हमारा कंप्लीट हो जाता है, बच्चे इजीली सब्ज़ी खा लेते हैं, तो बच्चे भी खुश, हम भी खुश। तो मैं इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच डाल रही हूँ Kashmiri red chilli powder. Kashmiri red chilli powder डालने से कलर अच्छा आएगा और तीखा भी कम बनेगा। वैसे अगर कश्मीरी रेड चिली पाउडर ना होना तो आप देगी मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रहे जो Maggi के पैकेट में टेस्ट मेकर आता है उसमें नमक होता है, तो सिर्फ सब्जियों के लिए ही नमक डालना है हमें। अब इसमें मैं डाल रही हूँ मैगी मसाला मैजिक का एक छोटा सा पैकेट। ये मसाला डालने से हमारा जो मैगी मसाला है उसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा और ये मसाला आपको किसी भी ग्रॉसरी स्टोर में ईजिली मिल जाएगी। अच्छे से मिला लेंगे। अब ये सब्जी को सिर्फ दो मिनट के लिए हम ढककर पकाएंगे। सब्जियों को हमें पूरा नहीं गलाना है, सब्जियों में क्रंच होनी चाहिए तभी आपकी Maggi जो है टेस्टी बनेगी। तो दो मिनट के बाद देख सकते हैं सब्जी जो है हमारी पक चुकी है, जितना हमें पकाना था। अब हम इसमें दो कप पानी ऐड करेंगे। फ्लेम को अब हाई पे कर दें। एक पैकेट Maggi के लिए एक कप पानी, हम दो पैकेट Maggi ले रहे हैं, दो कप पानी डाल देंगे और इसे एक बार मिला लेंगे। और फिर इस पानी में जब उबाल आएगा तभी हम इसमें Maggi डालेंगे, उससे पहले ना डालें। जल्दी से इसमें उबाल आ जाए, कुकिंग प्रोसेस को फास्ट करने के लिए मैंने इसे ढक दिया है। अब देख सकते हैं इस पानी में उबाल आ चुकी है। तो सबसे पहले हम टेस्ट मेकर डाल देंगे। दो पैकेट Maggi थे तो दो पैकेट टेस्ट मेकर है, इसे डालकर मिला लेंगे। फिर हम इसमें Maggi के पैकेट्स डाल देंगे, यानी कि Maggi डाल देंगे इसमें। Maggi को आपको तोड़ना नहीं है, कुछ नहीं करना है, जस्ट इसे ऐसे ही डाल दे इसमें। फ्लेम को हाई पे रखें, अभी बिल्कुल ना छेड़े। थोड़ी देर में आप देखेंगे ये थोड़ी सी फूल जाएगी, नरम पड़ जाएगी। तब आप चम्मच से जब इसे चलाएंगे तो ये खिला खिला हो जाएगा, यानी कि खुल जाएगा। जब भी आप Maggi पका रहे हैं इसे बहुत ज़्यादा ना चलाएं, जिससे कि Maggi आपकी जो है चिपका चिपका बन जाएगा। इसे आप थोड़ी देर ऐसे ही हाई फ्लेम पे पकने दें और जब ये एकदम खुल जाएगा फिर आपको चलाना है और फिर मिक्स करना है। और जैसे खिला खिला हो जाएगा इसे फिर से पकने देना है। और पूरा Maggi को हाई फ्लेम पे ही पकाए, कभी भी इसे लो फ्लेम पे ना पकाए और ढक कर ना पकाए। Maggi डालने के बाद बिल्कुल इसे नहीं ढकना है, इससे आपकी Maggi जो है चिपका चिपका बन जाएगा। आप खुला ढक्कन पकाएंगे तभी Maggi जो है खिला खिला बनेगा।
आपको अगर थोड़ी सी ग्रेवी वाली Maggi पसंद है तो इस टाइम पे फ्लेम को ऑफ कर दे, लेकिन अगर आपको Maggi खिला खिला चाहिए तो आप इसे और एक से दो मिनट पकाएं। अभी देख सकते हैं Maggi जो है पक चुकी है और जो हल्की हल्की पानी आपको साइडों में नज़र आ रही है ये सूख जाएगी। जैसे आप फ्लेम ऑफ करेंगे सर्व करने तक ये सूख जाएगी। तो अब हम इसमें फाइनली कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे, क्योंकि हम ही Maggi को इंडियन फ्लेवर्स के साथ मैगी मसाला बना रहे, धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा जाएगा, ज़रूर से डालें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स आपके पास ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये चिली फ्लेक्स को मैंने घर पे ही बनाई है और पहले का चिली फ्लेक्स वाला बॉटल पड़ा था मेरे पास, उसमें मैंने भर के रखा है। आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं या फिर बिना डाले भी बहुत अच्छी लगती है। अब इसे मैं ढककर दो मिनट के लिए छोड़ दूँगी, फ्लेम को ऑफ कर दे। दो मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे। देख सकते हैं दो मिनट के बाद जो Maggi है बिल्कुल खिला खिला बन चुका है। हल्की हल्की जो ग्रेवी आपको नज़र आ रही थी साइड में वो भी सूख चुकी है। ये Maggi को आप एज ए ब्रंच ले सकते हैं, ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं, कोई कोई डिनर में भी खाना पसंद करता है और मिडनाइट में तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो मुझे आप कमेंट में बताना आप कब कब Maggi खाना पसंद करते हैं। इसे आप टिफ़िन बॉक्स में भी भर के दे सकते हैं, ये बहुत देर तक खिला खिला रहता है, नहीं चिपकता एक दूसरे के साथ। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में मुझे ज़रूर बताना और Maggi आप कब कब खाते हैं वो भी बताना ज़रूर। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, Maggi आपको पसंद है तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें। टारगेट रखते एक हज़ार लाइक का, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि टारगेट हमारा पूरा हो जाए। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। Bye bye and take care.